हाँ जी, गुड इवनिंग प्यारे बच्चों। जैसा कि लाइव क्लास है और इस क्लास के अंदर मैंने पहले भी इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि मैं किसी का क्वेरी नहीं करूँगा, क्लास के बाद आपके क्वेरी लूँगा, आप WHATS APP पे भेज सकते हो, ठीक है। आ, मैं एक क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। हमने लास्ट क्लास में कहाँ से कहाँ तक कर लिया था। bank reconciliation statement के अंदर हमारे कुछ रीजंस थे, जब हमारा bank reconciliation statement बनाया जाता है उसके क्या रीज़न है, ये सारी चीज़ें हमने देखा और एक छोटा सा फॉर्मेट भी देखा और उसको समझा भी था। और इसमें क्या क्या रीज़न थे, तीन ही बातें, तीन या चार बातें बताई थी। एक ड्यू टू आपका टाइम, जिसके अंदर चेक प्रेजेंट नहीं होता, और साथ के साथ एक और क्या था हमारा, ड्यू टू टाइम के साथ साथ देखा जाए तो डायरेक्टली डिपॉजिट बाय कस्टमर या फिर डायरेक्टली चार्ज बाय बैंक या एरर, ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस कर लिए थे इसमें। इसके बाद हम बैलेंस एज पर cash book का क्वेश्चन करने जा रहे हैं। Balance as per cash book, overdraft भी होता है इसके अंदर, जैसे जैसे टॉपिक आएगा करेंगे। और इसमें हमें सोचना किसके बारे में है, जैसे कि मैंने बताया कि पासबुक के बारे में सोचना है। अगर पासबुक किसी वजह से हमारा प्लस होता है तो हम भी प्लस कर देते हैं यहाँ पे। और पासबुक किसके पास होता है, बैंक के पास होता है, ये हमारे पास होता है लेकिन इसमें एंट्री बैंक ही करेगा। तो यही सारी चीजें हमने देखा था लास्ट क्लास में पासबुक में रीजंस। अब एक दो क्वेश्चन प्रैक्टिकल करेंगे तो और क्लियर होगा आपको। डिस्प्ले पे क्वेश्चन दिख रहा है, कहता है कि Ramesh has his account at Punjab National Bank. एक रमेश है, उसका account PNB Punjab National account में है। According to his cash book balance, और इसके अकॉर्डिंग cash book का जो बैलेंस है वो 31 मार्च का है और वो है 72950। तो cash book का है 72950, ठीक है ना। cash book का जो बैलेंस है हमारा 72950 रहेगा। अब कई बार अगर ओवरड्राफ्ट आता है तो नेगेटिव, एक प्लस, सॉरी मैंने बाय मिस्टेक उल्ट अपोजिट लिख दिया होगा, यहाँ प्लस और यहाँ होगा माइनस, ठीक है। तो सेवन टू, ओहो सही से लिखते हैं, seven two nine five zero, nine five zero, ठीक है। आगे कहता है ही सेंट चेक ऑफ 90075, मैंने चेक भेजा बैंक को 90075 का। तो यहाँ पे देखो वर्ड अंडरलाइन करना आपके पास असाइनमेंट है। यहाँ पे लिखा हुआ है चेक्स, यानी ये मल्टीपल चेक है, एक चेक नहीं है। To his bank collection but cheque amount 43769 were not collected by the bank. इसमें से, इसमें से फोर थ्री seven six nine, इसमें से four three seven six were not collected. तो सबसे पहले सिचुएशन देखो, हमारे दो तरीके से एरर होंगे इसके अंदर। इस टाइप का जो क्वेश्चन होगा उसमें दो तरीके से एरर दिया जा सकता है। और दो तरीके से क्या, जैसे मान लो मैंने सौ रुपए का चेक दिया, एग्जाम्पल बैंक में जमा करवाया, मैं ये जमा करवाने के लिए बोल रहा हूं, आप नोट भी कर लीजिएगा इसे, आ, नोट कर लीजिएगा इसे। मैंने सौ रुपए का बैंक में जमा कराया, ये लिख लीजिए मैंने जमा कराया यानी डिपॉजिट। बट कंसर्न ये है कि जब मैंने सौ रुपए का चेक जमा कराया तो इसमें दो बातें हो सकती है। नंबर वन, या तो ये एक चेक नहीं है, ये मान लेते हैं चार या पांच चेक्स है, सौ रुपए का चार या पांच चेक्स है। इसके अंदर दो बातें हो सकती है, या तो मैं आपको इंफॉर्मेशन दूंगा इसमें से कुछ चेक जमा हुआ है, या इंफॉर्मेशन दूंगा चेक नहीं जमा हुआ, ठीक है। और इसके अंदर खास बात डेट का भी रहेगा। अब जो डेट है मान लेते हैं हमारा एज ऑन एज, जो क्वेश्चन में होगा वो डेट लिखेंगे। तो दो बातें कौन सी है, या तो हमारा डिपॉजिट की इंफॉर्मेशन मैं दूंगा आपको, या मैं इंफॉर्मेशन दूंगा मैंने जमा कराया लेकिन अभी तक बैंक में डिपॉजिट नहीं हुआ, नॉट डिपॉजिट की इंफॉर्मेशन, दो जानकारी दूंगा। अगर मैं आपको डिपॉजिट की इंफॉर्मेशन देता हूं तो आपको चेक करना चाहिए कि डिपॉजिट की इंफॉर्मेशन कहां से है। अगर डिपॉजिट की इंफॉर्मेशन दिया है तो यहां पे आपको बैलेंस निकालना है। सपोज करो मैंने बोला कि सौ रुपए में से तीस रुपए का चेक जमा हो गया, तो गड़बड़ी कितने से होगी? गड़बड़ी होगी सत्तर रुपए से, ठीक है ना। मैंने डिपॉजिट की इंफॉर्मेशन दी और मैंने कहा तीस रुपए का चेक जमा हो चुका है, तो गड़बड़ी कितने से होगी? सत्तर। एंट्री कितने से करेंगे? सेवेंटी से। और नॉट डिपॉजिट के केस में मैंने बोला कि इसमें से चालीस रुपए का चेक नहीं जमा हुआ, तो जब मैंने बताया चालीस का चेक नहीं जमा हुआ तो एरर किससे होगा? चालीस से ही होगा। तो काफी सारे बच्चों का ये डाउट होता है, सर कब डिफरेंस लेना है कब नहीं लेना। तो देखो जब मैं डिपॉजिट की जानकारी दूंगा तो डिपॉजिट इतने हो गए तो गलती कितने से होगी? बैलेंस से। और अगर मैं बोलता हूं इतने नहीं जमा हुए तो गलती उसी से ही है, ठीक है। तो यहां पे भी क्वेश्चन में क्या कहता है कि मैंने इतने रुपए का चेक जमा कराया जिसमें से ये चेक जमा नहीं हुआ। जब ये बोला गया ये चेक जमा नहीं होगा तो एरर किससे होगा? इसी अमाउंट से। तो बैंक में पैसा जमा करना था लेकिन जमा नहीं हुआ, तो पासबुक क्या होगा हमारा? माइनस। तो हम भी माइनस कर देंगे cheque deposit but not clear, CLR लिख देता हूं, ठीक है, cheque deposit but not clear, तो माइनस हो जाएगा फोर थ्री सेवन सिक्स नाइन।
इसके बाद आगे देखते हैं। Out of the cheque issue him payment of his date cheque two nine were not presented. मैंने कुछ चेक इशू किया जिसमें से टू नाइन थ्री डबल फोर का चेक प्रेजेंट ही नहीं हुआ पेमेंट के लिए, तो जो प्रेजेंट नहीं हुआ तो एरर उसी से ही है। तो cheque issue, cheque issue but not present, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं P S T, present, P R T कर देता हूं, प्रेजेंट, ठीक है। तो आपको पता है कि जब मैंने चेक इशू किया, इशू का मतलब क्या होता है, चेक किसी को देना। मैंने चेक बोला कि भाई जाओ ये चेक लो और पैसे निकाल लो, लेकिन आप गए ही नहीं निकालने, तो मेरे बैंक से क्या माइनस होगा पैसा? नहीं होगा। तो मेरा बैंक बैलेंस क्या होगा इसके, इसके अंदर प्लस होगा, तो हम भी प्लस में लिख देंगे। और अमाउंट है हमारा यहाँ पे टू नाइन थ्री डबल फोर, ठीक है। Were not presented for payment, prepare bank reconciliation. देखो कितना छोटा सा क्वेश्चन था और bank reconciliation statement पूछा गया है, बना के दिखा देते हैं। टोटलिंग करते हैं और जो भी आंसर आएगा बैलेंस एज पर पासबुक आएगा, क्योंकि cash book से स्टार्ट हुआ है। अभी हम cash book, cash book के ही डिस्कशन करेंगे। तो मैं टोटल कर लेता हूं नाइन फाइव जीरो प्लस में two nine three double four, four nine two two, ये आ गया one zero two two nine four, minus करेंगे हम फोर थ्री सेवन सिक्स नाइन, ये आ जाएगा हमारा हम्म, चौदह, चौदह में से नौ गए फाइव एट टू फाइव, फाइव के बाद एट फाइव, तो ये लीजिए आंसर आ गया फाइव एट फाइव टू फाइव। आ, आ, अब देखिए डिफरेंस यहां था या यहां था? यहां था तो आपने यहां लिखना चाहिए, आप लिखेंगे यहां फाइव एट फाइव टू फाइव, ठीक है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड क्वेश्चन है, फर्स्ट हमने लास्ट क्लास में किया था, अब फर्स्ट के बाद ये हमने सेकंड क्वेश्चन किया, तो चार पांच क्वेश्चन हम करेंगे, हमारा, अ, डाउट सॉल्व हो जाएगा। तो इसको एक बार फटाफट से नोट करिए, इतने मैं कैलकुलेटर भी ले आता हूं।
हाँ जी, कर लिया नोट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन हम सेकंड स्टार्ट के बाद ये तो रहने देते हैं, यहाँ से मिटाते हैं। इसको भी नोट कर लिया ना आपने। इसके ऊपर जैसे जैसे होता जाएगा ना, मैं आगे आगे आपको बताता जाऊँगा। डन। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है on thirty first March two thousand nineteen cash book of Mahesh show a debit balance. तो मैंने बताया था आपको कि cash book में अगर मैं डेबिट बैलेंस बोलूं तो यानी प्लस है, और क्रेडिट बैलेंस बोलूं तो माइनस है, और पासबुक में उल्टा होता है, लेकिन पासबुक वाला जब करेंगे तब समझेंगे। अभी cash book में डेबिट बैलेंस बोला गया है यानी प्लस वाला बैलेंस है हमारा, और वो है पचहत्तर हजार रुपए। <clears throat> तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज है। आगे कहता है statement showing the fact were discovered, और कुछ गलतियाँ पाई गई, और कुछ गलतियाँ पाने के बाद आगे फिर कंटिन्यू में क्वेश्चन में कहता है on thirty first March two cheques पाँच हजार और सात हजार, two cheques five thousand and seven thousand were deposit into the bank not result, लेकिन वो बैंक में पहुँचा ही नहीं, नॉट रियलाइज। रियलाइज के नीचे अंडरलाइन करिए, रियलाइज का मतलब होता है अभी मिलना नहीं, वो काम डन नहीं होना एक तरीके से। तो इसने बोला दो चेक थे, एक चेक था पाँच हजार का और एक चेक था सात हजार का। अब आप ये चेक करिए कि ये जो चेक पाँच हजार का और सात हजार का था, इस चेक का पैसा पासबुक में आया या नहीं आया। अगर पासबुक में दो चीजें हैं, या तो चेक, अब सबसे पहले ये पता करिए, चलिए आप ये चेक को सेंड कर रहे हैं या विड्रॉन कर रहे हैं। तो क्वेश्चन में कहता है डिपॉजिट, ये चेक डिपॉजिट किया, यानी मेरे बैंक में बैलेंस आ जाना चाहिए, लेकिन किसी रीजन की वजह से आ पाया या नहीं आ पाया। तो आपका आंसर है सर किसी रीजन की वजह से not presented for, not deposit हुआ अभी तक, टिल नॉट कलेक्टेड हो पाया। अरे सिंपल सा बात समझिए, मैंने दो चेक बैंक में जमा किया, हमारी उम्मीद क्या है कि पैसे आएँगे, लेकिन वो आ ही नहीं पाया, तो इसका मतलब बैंक का बैलेंस में पैसे प्लस होने थे, प्लस नहीं हो पाया, इसका मतलब माइनस है हमारा बैंक। तो माइनस कितने से, बारह बारह हजार से। तो मैं लिखूँगा cheque deposit but not clear, minus है जी बारह सौ। इकट्ठा लिख सकते हो, और अगर आपको इकट्ठा नहीं लिखना तो आप इसका दूसरा पैटर्न बता देता हूं, आप यहां लिख सकते हो चेक नंबर वन और cheque number two. Cheque number one पांच सौ, पांच हजार और सात हजार। आप कंटिन्यू करके ऐसे बारह हजार ये भी लिख सकते हो, ठीक है। आगे कहता है थ्री चेक्स छह हजार, आठ हजार, बारह हजार issue, but none of these cheque present in the bank. मैंने तीन चेक इशू किए। चेक इशू का मतलब बताइए क्या होता है? Cheque issue but not present, cheque issue किए लेकिन अभी तक प्रेजेंट नहीं हुआ। तीन चेक थे और तीन चेक की अगर हम बात करें तो तीन चेक कितने कितने का था वो देख लेते हैं हम। एक था चेक छह हजार का और एक था चेक आठ हजार का और एक था बारह हजार का। तीनों इशू किए, यानी मेरे बैंक से पैसे निकलने थे, लेकिन किसी भी कारण की वजह से मेरे बैंक से पैसे नहीं निकल पाए। तो बैंक से जब पैसे ही नहीं निकले तो इसके बैलेंस पे क्या फर्क पड़ेगा, बैलेंस प्लस होगा। तो ऐड करिए छह और आठ और छह चौदह और बारह, बताइए जल्दी जल्दी, चौदह और बारह, चौदह और बारह, छब्बीस हजार। तो छब्बीस हजार से मेरा बैंक का बैलेंस प्लस होगा। आप इसको जैसे मैंने यहां किया ना, cheque one, cheque two, cheque three, इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चलिए जी, चलिए आगे कहता है कंटिन्यू में, bank credit बारह सौ पचास interest but not record in the cash book. Bank ने हमें बारह सौ पचास रुपए दे दिए, क्रेडिट कर दिया। तो बैंक के अंदर क्रेडिट का मतलब क्या होता है, इसका मतलब प्लस, और डेबिट का मतलब क्या होता है, माइनस। तो पासबुक में हमारे इंटरेस्ट प्लस हो चुका है लेकिन cash book में नहीं हुआ, तो हमें तो सोचना पासबुक के बारे में। तो इंटरेस्ट क्रेडिट। तो पासबुक हमारा प्लस हो गया, कितने से प्लस हुआ? 1250 रुपए से। इंटरेस्ट नॉट रिकॉर्डेड, ठीक है, द चार्ज. और उसके बाद कहता है बैंक ने चार्ज किए 150, तो बैंक ने भाई पहले तो दे दिए, अब बैंक ने चार्ज किए, तो बैंक जब चार्ज करेगा तो बताइए क्या होगा? जैसे ही बैंक चार्ज करेगा बैलेंस क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। तो यहाँ माइनस हो गया बैंक चार्ज के नाम से। बैंक चार्ज एंट्री रटना नहीं है आपने, नहीं तो बड़ी समस्या हो जाएगी। कितने रुपए से चार्ज किया है बैंक ने भाई? Bank has been charged by 150 minus. ठीक है, टोटल कर लेते हैं फटाफट से, आंसर निकाल लेते हैं। 75,000, 26,000, 1250, 102250, 102250, 12,150, 12,150। हम्म, हम्म, दो एंट्री और रह गया है इसमें, वो मैंने ध्यान नहीं दिया, मैंने फटाफट टोटल कर दिया। दो एंट्री इंश्योरेंस प्रीमियम वगैरह नीचे है वो। आगे कहता है कंटिन्यू में, बैंक पेड इंश्योरेंस प्रीमियम 5,000 रुपए वर रिकॉर्डेड 500 in the cash book. तो बैंक ने ना इंश्योरेंस प्रीमियम पूरे 5 पेड कर दिया, लेकिन cash book में 500 रिकॉर्ड हो गया है। तो cash book माइनस तो 500 से हुआ, प्रीमियम पेड करने का मतलब हम दे रहे हैं, ठीक है। तो हमने पेड किया 5000, बैंक से कितने निकल गए 5000, और cash book से कितने निकले सिर्फ 500। अब कंपैरिजन करो, बैंक से बैलेंस ज्यादा माइनस है, कितना ज्यादा माइनस है, पूरे 5 या 4500? तो answer is sir cash book के कंपैरिजन बैंक से जो माइनस है इंश्योरेंस के नाम से वो है सर, वो है सर पैंतालीस सौ रुपए, बिल्कुल ठीक। तो ये पैंतालीस सौ है। तो हमें कंपैरिजन भी तो करना होता है ना। तो ये आ गया छब्बीस हजार, सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स और बारह सौ पचास, one zero two two five zero, one zero two two five zero minus बारह हजार माइनस एक सौ पचास माइनस पैंतालीस सौ, तो answer is balance, balance as per cash book, here amount पिचासी छह सौ, ठीक है, हेयर अमाउंट पिचासी छह सौ। समझ में आया कैसे करना है सर? ये बिल्कुल आ गया। तो मैं आगे और क्वेश्चन दूंगा, फटाफट इसको नोट करिए। कर लिया नोट? तो my dear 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 student, आपने नोट कर लिया। अब मैं कुछ फिर से कॉन्सेप्ट रिवाइज कराना चाहता हूं। मैं देखो सारे क्वेश्चन मैं चाहता हूं बोर्ड पे कर दूं और मैं करूंगा भी। आ, इससे पहले मैं ये कोशिश करता हूं कि फिर से एक बार कॉन्सेप्ट बताऊं थोड़ा सा, है ना। और मैं पहले होमवर्क में देता हूं और कल भी क्लास होगी आपकी, ध्यान रखिएगा। तो ये नोट कर लिया होपफुली आपने। तो कुछ आपको कंफ्यूजन हो सकता है मे बी, एक बार ये कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। पासबुक वाले क्वेश्चन नहीं देखना, और अभी बोला फिर से इलिस्ट्रेशन देख के मत समझना, या किसी और टीचर ने दूसरे वे से पढ़ाया है उससे मत समझना, नहीं तो मेरे लिए मुसीबत हो जाएगी और आपके लिए भी समझ नहीं आएगा पूरे लाइफ टाइम ये चैप्टर। देखिए एडजस्टमेंट बोलते हैं, मान लेते हैं आपको दो तरीके से गिवन होगा। जैसे मान लो मैं जो वर्क करने जा रहा हूं अकाउंटिंग है वो thirty first three two thousand twenty की सपोज करो, और मेरे पास सबसे पहले मैं डिपॉजिट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मेरे पास कुछ चेक्स आए, मान लेते हैं दो हजार का, अब एक आपको इंफॉर्मेशन देगा बिफोर डेट का एक इंफॉर्मेशन देगा आफ्टर डेट का, ठीक है। कुछ बच्चे फिर कंफ्यूज होते हैं, सर आपने तो ये बोला था, अब मैं पूरा ही डिटेल में ले जाता हूं इसे। बिफोर डेट में या तो चेक आपने डिपॉजिट कराया, या तो चेक क्लियर हुआ होगा या फिर नॉट क्लियर हुआ होगा। सर स्टेटमेंट बताइए लिख के। जी बिल्कुल, statement, cheque deposit but not clear till thirty first three two thousand twenty, ठीक है। तो मैं बिफोर कहूंगा, ऐसा नहीं कहूंगा कि एक अप्रैल इकतीस मार्च के बाद वाली डेट की बात नहीं करूंगा। या फिर दूसरा हो सकता है cheque deposit but only one thousand clear till thirty first three two thousand twenty, ठीक है ना। तो आप ध्यान रखिए, जब क्लियर बोल देना बिफोर डेट, यानी इकतीस मार्च से पहले इतना क्लियर हो गया, तो हमारा देखो चेक जब डिपॉजिट करेंगे तो, तो माइनस ही होगा, एरर हुआ तो एरर को माइनस ही करेंगे हम किसमें, cash book में। तो क्लियर बोल दे तो क्लियर के केस में हम डिफरेंस अमाउंट से करते हैं, डिफरेंस अमाउंट से। मान लो चेक दो हज़ार में से मैं बोलूं कि पंद्रह सौ क्लियर हो गए, तो पंद्रह सौ क्लियर ही हो गए, तो गलती किससे है, तो आंसर जो हम करेंगे, जो हम आंसर करेंगे वो करेंगे पाँच सौ से, एंट्री इससे होगा। अगर नॉट क्लियर है तो नॉट क्लियर में हम करेंगे जो इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है, क्वेश्चन इंफॉर्मेशन से। जैसे मैंने बोला कि दो हज़ार, आप लिखिएगा भी अपने लैंग्वेज में, दो हज़ार में से तीन सौ क्लियर नहीं हुए, दो हज़ार में से तीन सौ क्लियर नहीं हुए, तो गलती इसी से रहेगी और आंसर यही रहेगा हमारा। समझ में आई बात? जब बिफोर डेट की बात करें, बिफोर डेट अगर बोलता है क्लियर तो डिफरेंस अमाउंट लेने हैं जो कि करना है, क्योंकि जितना पार्ट क्लियर हो गया वो तो एरर नहीं है, जो बचा हुआ है वो एरर है। और अगर बोलता है ये क्लियर नहीं हुआ तो क्वेश्चन खुद ही बोल रहा है ये गलती है, तो आप इससे करोगे। दूसरे पॉइंट करते हैं हम बात आफ्टर। आफ्टर की भी बात करें तो एक तो क्लियर होगा और एक नॉट क्लियर होगा। अगर आफ्टर डेट की बात करें, एग्जाम्पल दो सर, एग्जाम्पल देते हैं बिल्कुल। मैंने बोला Cheque deposit rupees twenty thousand, cheques deposit rupees twenty thousand, but fifteen hundred clear on first four two thousand twenty. अब मुझे बताइए, जिस डेट के लिए हमें काम करना है वर्क, उसके बाद के लिए इंफॉर्मेशन दे रहा है, उससे पहले के लिए? आप ध्यान से देखें तो उसके बाद की इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो क्वेश्चन कहना चाहता है कि भाई हमने चेक्स दो हजार, बीस हजार, दो हजार या बीस हजार, मैं दो हजार रुपए ले रहा हूं, चलो दो हजार ले लेते हैं, दो हजार का जमा करवाया जिसमें से पंद्रह सौ क्लियर हुआ है, कब क्लियर? ऑन इस डेट पे। तो हमें इकतीस मार्च तक चेक करना है कि क्या चेक कितने का क्लियर नहीं हुआ। तो जब क्वेश्चन खुद ही बोल रहा है कि पंद्रह सौ रुपए अगले महीने क्लियर हुए हैं, तो गलती कितने से है? क्या मार्च तक ये पंद्रह सौ क्लियर हुए होंगे? जवाब है नहीं, चेक क्लियर नहीं हुआ होगा, यानी मेरे अकाउंट में पैसे नहीं आए होंगे, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बोले तो। आंसर इस केस में आंसर है डन डना डन। कितने से? पंद्रह सौ से। यहां डिफरेंस नहीं लेना। तो अब देखो, अगर बिफोर डेट बोलता है क्लियर तो तो डिफरेंस लेके करना होता है, चेक करना है। अगर आफ्टर डेट क्लियर बोलता है तो डिफरेंस नहीं लेना, वो जो बोल रखा है वही एरर है। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं, कई बार मिस्टेक्स करते हो आप। Not clear के अंदर क्या होगा, एग्जाम्पल दें। बिल्कुल, मैंने बोला चेक डिपॉजिट, मैंने बोला यहां पे चेक डिपॉजिट टू थाउजेंड बट पंद्रह सौ रुपए क्लियर ऑन फर्स्ट फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी, ठीक है। अब मैं बोलना चाहता हूं, इसी में ऑल्टरनेटिव ऑल्टर करना चाहता हूं। पहला पॉइंट क्लियर, दूसरे पे चले, ठीक है। अब बात करते हैं not clear की, है ना। Not clear में क्या है, देखो यहां पे तो मैंने बताया था चेक डिपॉजिट, चेक डिपॉजिट और इतना पैसा इस डेट पे क्लियर हुआ है, तो इतना मतलब उसी से गलती है। और यहां पे not clear का मतलब मैं बोलता हूं डेट के बाद वाले में मैंने बोला cheque deposit but not clear, not clear on first चार दो हजार बीस। तो यहां पे भी मैंने बोला कि चेक क्लियर ही नहीं हुआ दो हजार बीस तक, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, आफ्टर डेट बोल रहा हूं तो एरर कितने से, भाई पंद्रह सौ से क्लियर नहीं हुआ तो पंद्रह सौ ही आंसर होगा। यानी जब डेट के बाद की इंफॉर्मेशन देगा आपको तो जो अमाउंट क्लियर नहीं है या जो अमाउंट क्लियर है उस डेट पे अगले वाले डेट पे, बाद वाली डेट पे उसी से एंट्री करना है। सेम ऐसे अगर बिफोर वाले की बात करें तो बिफोर वाले में हमारा लेकिन अगर हमारा क्लियर हो गया तो डिफरेंस और क्लियर नहीं हुआ तो वही रहेगा। गॉट it clear? तो आपका ये करने का सारा का सारा क्वेश्चन तरीका रहने वाला है। इसके साथ साथ अगर मैं बोलूं विड्रॉन का, तो विड्रॉन में भी यही कॉन्सेप्ट लगाना है आपने। मैं आज क्वेश्चन दे रहा हूं आपको, करीब 10 क्वेश्चन दूंगा, मैं असाइनमेंट भेज दूंगा अभी। 10 क्वेश्चन आपने ट्राई करना है, उसके बाद मुझे जवाब बताइएगा, ठीक है। चलिए कल फिर मैं क्लास लूंगा और 10 क्वेश्चन मैं पहले देना चाहता हूं और इसके हर किसी के स्ट्रिक्टली होमवर्क आ जाने चाहिए। चलिए ठीक है, फिर इलेबरेट करेंगे। पहले मैं फोन करके डिस्कस कर लूं बच्चों से सबसे, क्योंकि मैं जो मेरे से क्लासेस लेते हैं एक बार फोन करके भाई क्या पार्ट क्लियर नहीं है तो उसको मैं इनकॉर्पोरेट करूंगा। अभी मैं अपनी तरफ से सारा बता दूंगा तो दिक्कत रहेगा। 4 क्लास में खत्म करेंगे चैप्टर को। चलिए ठीक है, thank you so much.